सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं आनंदी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का। तो सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं भूख न लगना, कमजोरी, थकान, जोड़ों का दर्द, मांसपेशियों में दर्द होना, ऐंठन होना, रात के समय जब भी आप सोते हैं तो हाथ पैरों में काफ़ी ज़्यादा दर्द, झुनझुनाहट, बेचैनी जैसा महसूस होता है, या फिर आपको चलते चलते कमजोरी, चक्कर जैसा होने लगता है, आपके आंखों से पानी गिरता है, या फिर अगर आपके पेट में जलन, गैस, एसिडिटी की समस्या काफ़ी ज़्यादा होती है, या फिर आपको कब्ज की समस्या होती है, या फिर बाल सफ़ेद हो रहे हैं, बाल बहुत ही कमज़ोर है, झड़ रहे हैं, चेहरे पर काफ़ी ज़्यादा झुर्रियाँ या फिर पिंपल्स की समस्या है, तो इतनी सारी समस्याओं के लिए आज इस वीडियो में एक छोटा सा सिंपल सा बहुत ही आसान तरीका बता रही हूँ, जो कि इसका सेवन करने से आपके न सिर्फ आपके प्रॉब्लम के दूर करेगा बल्कि उन महिलाओं के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेगा जो, जो पीरियड्स के समय काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या से गुजरती हैं, जिनको काफ़ी ज़्यादा पीरियड्स में दर्द होता है, बेचैनी होता है, ना खा पाती है, ना पी पाती है, ना डोल पाती है, बस सोए रहती है, उनके काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है, चक्कर आता है, भूख नहीं लगता है, यहाँ तक कि उनके पेड़ों में भी दर्द होना सिर्फ पीरियड्स के वजह से। पीरियड्स को बहुत ही ज़्यादा पेन होता है या फिर जिनका बहुत ही ज़्यादा ब्लीडिंग चालू हो जाती है उनके लिए भी ये नुस्खा काफ़ी ज़्यादा काम करेगा। सो, अगर अभी तक आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें इस तरीके से नए नए वीडियो देखने के लिए। सो, चलिए आज के वीडियो आज हम आपको बताने वाले हैं हरी सौंफ। जी हाँ, हरी सौंफ में कई सारे ऐसे विटामिन, पोषक तत्व, कैल्शियम, आयरन, क्योंकि इस हरी सौंफ हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा होता है। जिनके शरीर में खून गाढ़ा हो चुका है या फिर ब्लैक हो रहा है खून, उसको साफ करना, जो गंदा खून को साफ करने का भी काम करता है हरी सौंफ। और गाइस, जैसे कि जिनको गर्भ धारण करने में परेशानी होती है, जिनका बार बार गर्भपात हो जाता है या फिर भूख नहीं लगती, सर्दी खांसी जुकाम बुखार हो जाता है, तो ऐसे लोगों को भी हरी सौंफ का सेवन करना काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो हम किस तरीके से करें इसको, आप दो तरीके से कर सकते हैं। जिस तरीके से जैसे कि आप दोपहर के समय जो आप लंच करते हो, लंच यानी जो खाना खाते हैं, उसको खाना खाने के बाद एक चम्मच हरी सौंफ लीजिए, उसमें हल्का सा मिश्री मिलाकर आप इसको खाने के बाद हल्का गुनगुना पानी या फिर हल्का गुनगुना दूध सेवन करें, ये आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। अब जो अगला उपाय बता रहे हैं, अगला ये है कि जो हरी सौंफ होती है, उतना अजवाइन है, उतना जीरा और उतना हरी सौंफ, इन तीनों को बराबर मात्रा में लेकर इसको हल्का सा तवे पे भून लें, ठीक है। उसके बाद इसको मिक्सर जार में बारीक पाउडर बना ले इसका। अब क्या करना है, बारीक पाउडर बनाने के बाद अब क्या करना है कि रोजाना सुबह ब्रश करके जब आप नाश्ता कर लेते हो तो इसमें से एक चम्मच पाउडर निकालें और एक गिलास गुनगुना पानी लें और उस पानी में उस चम्मच और उस पाउडर को डाल के अच्छे से मिक्स करके, यानी कि अच्छे से उसको फेंट लें, अच्छे से जब वो मिल जाए पूरा तब आप उसको पी जाएँ। इससे भी आपके जैसे कि जो जिनका गर्भपात हो जाता है, बार बार नहीं रुकता है, जिनका पीरियड्स में काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है या फिर जिनके बालों की समस्या है, गैस एसिडिटी की समस्या है, आपको ये दोनों तरीके काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहेंगे। आप इतनी सारी समस्याओं को दूर करने के लिए हरी सौंफ का इस तरीके से सेवन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई साइड इफेक्ट नहीं, नेचुरल घरेलू होम रेमेडी से इससे आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा, कोई दिक्कत साइड इफेक्ट नहीं होगा। आप इसको कंटिन्यू महीने तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके स्वास्थ्य के लिए कई सारी से बीमारियों के लिए भी अच्छा होता है, खासकर जिनको गैस एसिडिटी होती है उनको तो हमेशा लेना चाहिए खाना खाने के बाद। इसे सेवन करने से आपका खाना भी अच्छे से हजम हो जाता है पाचन मजबूत रहता है, ऐसे इम्यूनिटी सिस्टम भी काफ़ी ज़्यादा बूस्ट होती है। तो I hope आज का हमारा छोटा सा टिप्स आप लोगों को अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करेगा, जरूरतमंद दोस्तों में शेयर जरूर करेगा। मिलते हैं नए वीडियो, नए टिप्स, नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए आप लोग जहाँ पर रहें अपना आनंद फैमिली का ध्यान दें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.